हेलो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप अपने मोबाइल से dish tv के बॉक्स में अपने टीवी में कोई भी Paid channel add कर सकते हैं। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। इसके लिए आप प्ले स्टोर से एक एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लीजिए, प्ले स्टोर से dish tv, और ये इसका लोगो है, ये मैंने पहले से ही इंस्टॉल कर रखा है। और इसको जैसे ही आप ओपन करेंगे ये आपसे कुछ परमिशन मांगेगा, आप कंटिन्यू पे क्लिक कर दीजिए और जो भी परमिशन है वो परमिशन अलाउ कर दीजिए। और इसके बाद आपके सामने ऐसा पेज आएगा, यहाँ पर आप ऊपर अपना रजिस्टर मोबाइल नंबर डाल दीजिए और नीचे कोई भी पासवर्ड बना लीजिए और उसके बाद ये सबमिट कर दीजिए। चाहे तो आप अपना वो वीसी नंबर भी डाल सकते हैं ऊपर। और ये मोबाइल नंबर डालने के बाद और पासवर्ड डालने के बाद ये सबमिट कर दीजिए। आपको आपके मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी आएगी, आप लॉगिन हो जाएंगे अपने इस ऐप में। और लॉगिन होने के बाद आपके सामने ऐसा पेज आएगा, ये आप ऊपर कट के निशान पर क्लिक कर दीजिए। अगर आप इनसे WhatsApp के संपर्क में रहना चाहते हैं तो I am N कर दीजिए। और ये देखिए, ये मेरे मोबाइल में, ये मेरे अकाउंट में अभी ज़ीरो बैलेंस है। और हमको कोई भी चैनल ऐड करने के लिए अपने अकाउंट में पहले recharge करना पड़ेगा, फिर जाके ही हम अपने चैनल ऐड कर सकते हैं। इसके लिए आप recharge, इसके लिए आप यहाँ पर ये नीचे recharge वाले ऑप्शन पर क्लिक कर दीजिए। और recharge वाले ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद आप जितने भी पैसे अपने अकाउंट में डालना चाहते हैं उतने पैसे यहाँ पर ये लिख दीजिए। ये मैं यहाँ पर ये चालीस रुपये डालूँगा इसमें, क्योंकि मैंने एक ही चैनल ऐड करना है इसमें। और चालीस रुपये ये लिखने के बाद ये प्रोसीड टू पे पर आप क्लिक कर दीजिए। और यहाँ पर कोई भी ऑप्शन आप चूज़ कर सकते हैं, वॉलेट का, भीम यूपीआई का, डेबिट कार्ड से भी आप कर सकते हैं। इस वीडियो में मैं आपको डेबिट कार्ड से ही बताऊंगा कि डेबिट कार्ड से कैसे आप अपने इस अकाउंट में पैसे डाल सकते हैं। और ये आप डेबिट कार्ड वाला ऑप्शन चूज़ कर लीजिए और यहाँ पर ये ओके कर दीजिए। और यहाँ पर ये ऊपर ऑप्शन आ गया है कार्ड का, ये कार्ड के ऑप्शन पर आप क्लिक कर दीजिए। आप यूपीआई से भी कर सकते हैं। और यहाँ पर आप अपने डेबिट कार्ड के ये नंबर डाल दीजिए, एटीएम कार्ड के, और ये नीचे एक्सपायरी डेट डाल दीजिए और उसके बाद ये सीवीवी कोड डाल दीजिए। और अगर आप अपने कार्ड को सेव करना चाहते हैं तो ये ऊपर वाले ऑप्शन को ऑन रहने दीजिए, सेव कार्ड वाले, नहीं तो इसको ये बंद कर दीजिए। सेव कार्ड, आपका कार्ड यहाँ पर सेव नहीं होगा इस ऐप में। और सीवीवी कोड डालने के बाद आप प्रोसीड एंड पे पर क्लिक कर दीजिए, एंड पे पर क्लिक कर दीजिए।
और अब आपको उस मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी आएगी जिसका, जिस बैंक का आपका एटीएम कार्ड है, और वो ओटीपी डालकर ये सबमिट कर दीजिए। ये आपके इस ऐप में चालीस रुपये आ जाएंगे आपके अकाउंट में, dish tv के अकाउंट में। ये मैंने चालीस रुपये का recharge किया है और ये मेरे को ओटीपी अभी आई नहीं है और ये मैंने ओटीपी डाल दी है। अभी आप कोई भी बैक बटन मत दबाइए। और ये देखिए, ये मेरी पेमेंट हो गई है। मेरे इस dish tv वाले अकाउंट में चालीस रुपये आ गए हैं और मेरे बैंक अकाउंट से चालीस रुपये कट गए हैं। अब मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप चैनल ऐड करेंगे इसमें। आप यहाँ पर ये नीचे एडिट पैक वाले ऑप्शन पर चले जाइए, एडिट पैक, और यहाँ पर ये कट के निशान पर क्लिक कर दीजिए और ये चैनल लिखा हुआ है, ये चैनल पर आप क्लिक कीजिए। ये एड्स ऑन के साथ में जो चैनल का ऑप्शन आ रहा है, चैनल पर आप क्लिक कीजिए। ये देखिए, ये नीचे चैनल आ गए हैं। आप कोई भी चैनल यहाँ पर ऐड कर सकते हैं। यहाँ पर क्लिक करके इसको, ये मैंने स्टार स्पोर्ट्स को ऐड किया है। ये उन्नीस रुपये का चैनल है स्टार स्पोर्ट्स। और उसके बाद आप कोई भी जो भी और भी चैनल अगर ऐड करना चाहते हैं तो कर सकते हैं। ये देखिए, ये नीचे लिखा आ रहा है टोटल प्राइस उन्नीस रुपये। मैं एक ही चैनल ऐड करूँगा, आप जो भी करना चाहते हैं कर लेना। ये जैसे ही आप एक्सपेंड पर क्लिक करेंगे, यहाँ पर ये प्रोसीड का ऑप्शन आ गया है, ये प्रोसीड कर दीजिए। और ये देखिए, ये उन्नीस रुपये का चैनल है, ये दस रुपये ये इनका कोई चार्जेस है और पाँच रुपये एक जीएसटी चार्जेस है, जो कि कुल मिलाकर चौंतीस रुपये बाईस पैसे हैं। और यहाँ पर ये मैं सबमिट करूँगा और जैसे ही आप सबमिट करेंगे, ये आपका, ये मेरा एक चैनल ऐड हुआ है। अगर आप ज़्यादा करना चाहते हैं तो ज़्यादा भी कर सकते हैं। और ये देखिए, ये your token number is, ये अभी आया नहीं है। और आप इस recharge को करने से पहले, और मैं आपको बताना भूल गया कि आप जब भी आप अपना ये चैनल ऐड करें तो आप अपने dish tv और dish tv के सेट टॉप बॉक्स को और अपने टीवी को पंद्रह मिनट तक ऑन रखें, उसके बाद recharge करें। आपका ये recharge साथ के साथ ही हो जाएगा और आपका चैनल एक्टिवेट हो जाएगा। इस तरह से आप अपने dish tv वाले बॉक्स में कोई भी channel, paid channel add कर सकते हैं। अगर आपको मेरा ये वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए और मेरे चैनल को भी सब्सक्राइब कर दीजिए।